बच्चों, उत्पादन के सभी साधन अपने आप में महत्वपूर्ण होते हैं। इन में से किसी एक क्या भाव में भी उत्पादन कारे संभव नहीं हो पाएगा। जैसे मान लेजे, उत्पादन के लिए भूमी उपलब्ध है, श्रमिक कारे करने के लिए तैयार है। लेकिन यदि पूंजी नहीं है, तो क्या उत्पादन कारे संभव हो सकता है? नहीं, ऐसा इसलिए क्योंकि उत्पादन के लिए हमको कच्चा माल और कुछ मशीनों के भी आवशक्ता तो होती है। अब कच्चा माल और मशीन खरीदने के लिए हमें पूंजी यानि के धन के आवशक्ता होगी। तो ये पूंजी है क्या और आती कहां से है? पूंजी किसे भी व्यक्ति द्वारा अपनी बचत से एकठा किया हुआ धन होता है, जिसे हम बैंकों में सुरक्षित रखते हैं औ जरूरत पढ़ने पर ब्यात सहीत प्राप्त कर लेते हैं। ऐसा नहीं है कि हम अपनी बचत की राशी को ही पूंजी के रूप में उप्योग करें, बलकि हम बैंकों से रिड़ लेकर भी उसका उप्योग पूंजी के रूप में कर सकते हैं। बच्चों, रायपूर में बड़े उद्योगों के साथ साथी कई छोटे उद्योगों की भी स्थापना हुई हैं। क्योंकि इन में लगने वाली पूंजी इनको आसानी से उपलब्ध हो सकी है। इन उद्योगों के लिए पूंजी बैंकों से रिड़ के माध्यम से प्राप्त की जा सकती है। सरकार भी इन उद्योगों को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ योजनाय चला रही है। PMEGP प्रधानमंत्री रोजगार उद्पादन योजना और DIC जिला उद्योग केंद्र ऐसे ही कुछ योजनाय हैं जिनके द्वारा इन उद्योगों को आसानी से रिड़ प्राप्त हो जाता है। बच्चों अब आप ये तो जान ही गए हैं कि उद्पादन में भूमी, श्रम और पूंजी का क्या महत्तु हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा हैं कि ये भूमी, श्रम और पूंजी आती कैसे हैं, इनकी व्यवस्था कौन करता हैं। उद्धमी यानि कि सहासी ऐसा व्यक्ति होता है जो उद्पादन के इन साधुनों की व्यवस्था करता है। वो भूमी पति से भूमी लेता है, बैंकों से रिण या अपनी बचत के माध्यम से पूंजी एकत्रित करता है और श्रमिकों की मजदूरी भी उद्धमी ये निश्चित करता है। उत्पादन से जो भी आय होती है, उसका हिस्सा उत्पादन के इन साधुनों में बाट दिया जाता है। जैसे भूमी पती को उसका हिस्सा लगान के रूप में, पूंजी पती को उसका हिस्सा ब्याज के रूप में और श्रमिक को उसका हिस्सा मजदूरी के रूप में दे दिया जाता है। और उसके बाद जो आय होती है या जो बच जाती है वह हिस्सा सहासी यानि कि उद्धमी का होता है लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि उद्धमी के इन साधनों को उनका हिस्सा देने के बाद उद्धमी के पास कुछ भी न बचे यानि कि उसको हानी भी हो सकती है तो क्योंकि उद्मी एक ऐसा उत्पादन का साधन है जिसका हिस्सा उत्पादन में हमेशा अनिश्चित होता है यानि कि उसको लाब भी हो सकता है और हानी भी हो सकती है इसलिए उद्मी साहसी कहलाता है